बहुत लजीज, मज़ेदार और इजी रेसिपीज अगर आप खोज रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगा पर हैं मेरे सथ हमीशे इस चैनल पर बने रहे हैं चलिए तो इंडियन अरोमा के किचन में चलिए और चलके बनाते हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल डोडा बर्फी जो घर में समान पड़ा है उसी से बनाएंगे कुछ भी बजार से नहीं मंगवाएंगे अगर कोई चीज हमने ऐसी यूज किये तो इसका अल्टरनेटिव भी बताऊंगी लास्त तक वीडियो में में सथ बने रहे हैं अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे ये जो बेल आइकन है इसे दबा दीजे तो आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपनों को मिलती रहेगी तो चलिए अब हम डोडा बर्फी बना लेते हैं वैसे तो आपने सुनाओगा कि डोडा जो है वो अंगूरी आटे से बनता है पर हमारे को उस आटे की ज़़ूरत नहीं है वो प्रोसेस बहुत लंबा हो जाता है तो वो करना के पर मुश्किल होता है तो हमने क्या किया हमने जो दलिया होता है ना दलिया आपके घर में सब लोगों के घरों में दलिया रहता है तो हम दलिया ले लेंगे और यहां मैंने 80 ग्राम दलिया लिया है और उसे मैंने भून लेने तब तक जब तक कि उसके दर खुश्वू ना जाए अच्छा अगर आपका दलिया थोड़ा मोटा हो तो आप उसको एक बर मिक्सी में हलका सा चला लें तो वो थोड़ा सा बारीक हो जाएगा और ये धनिये को लेकर आपने इसको हलके हलके भूनते रहना है पांस से साथ मिनट तक आप हलके आज के उपर इसे भूनिये कि इसमें खुजबू आने लगे और अब मैं इसके अंदर मिला रही हूँ दो चम्मच आटा जो हमारा रोटी का आटा होता है ना सबके घर में अवे लेवल है तो बस वो दो चम्मच मैंने रोटी का आटा ले लिया है वो इसके अंदर मिलाया है आप कई लोग नहीं मिलाते पर इसको मिलाने से हमारी बर्फी को एक टेक्स्चर मिलता है अगर आटा ना चाहें तो आप दो चम्मच मैदा भी मिला सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ेगा और इसको हलका सब भून लें इसको भी उतना भूने कि आटे की भी जो भूनने की है आपके बस खुश्बू आने लगे तो इसको भी तीन से चार मिनिट लगेंगे थोड़ा सा मीडियम से लो के ओपर भूनिये बहुत तेज आट पर कभी मत भूनिये नहीं तो क्या होता है उसकी जो एक सुंधापन होता है बर्फी का वो चला जाएगा तो बिलकुल लो से मीडियम क अपनी हीट को ले जाएगे और इसको हलके हलके से चलाते रहिए तो इतनी बड़ी ऐसी अरोमा आने लगेगी आपको यह फील हो जागा कि येस आपका जो अब यह आटा है यह बनके बिलकुल तयार हो गया है उसका कलर चेंज हो जाएगा और जो दलिया है उसका भी कलर चे अब मैंने एक कड़ाई के अंदर सवा लीटर दूद ले लिया है एक पैकेट यहां सवा लीटर दूद ले लिया इसके अंदर बस यहा दूद को को innovative बॉइल करना है पर जो बॉइल होने से पहले ही जब थोड़ा सा रह जाए तो हम लोगों ने क्या करना है उसके अंदर मै असली घी डाल दिया यहां पर और इसके अंदर मैं 60-70 ग्राम दही डाल दूंगी आप दही ना डालें तो आप एक चमच सिट्रिक एसेट का भी डाल सकते हैं और वो भी आपके पास ना हो तो अगर विनेगर हो खाने वाला तो आप विनेगर का एक चमच थोड़े से पानी मे यह देखे और जब दूद फटने लगे तो हमने क्या करना है जो हमने दलिया और आटा भून के रखा था वो अब हम इसके अंदर डाल देंगे और अब इसको हमने लो हीट के उपर पकाना है क्योंकि आपका जो दलिया है वो बिलकुल परफेक्टली गल जाना चाहिए वो ह आपका टेक्स्चर भी खराब हो जागा और आपका जो अगर दलिया हाड हुआ तो टेस्ट भी खराब और बस अब हम इसके अंदर मीठा डाल देते हैं उसके लिए मैंने क्या किया आपको 200 ग्राम मीठा डालना है तो मैंने क्या किया इसमें 100 ग्राम गुड ले लिए और 100 छीनी ले ले लिए बने मेखने दो करेंगे और इसको पखने देंगे बिल्कुल senior के उपर क्यों पकने देंगे की कि हमारी चीनी युआ गड़ो जाए वह परफेक्टरी दूढ के साथ मेस बस्के आप सतह सकते हैं पर इसको 2 मिनट लगेंगे और यह परफेक्टी एकदम से क्या होगा इसके अंदर दूद में मिक्स हो जाएगा बस और अब हम इसके अंदर डाल देंगे आधा चमच के करीब इलाइची आधा से 1 चमच इलाइची आप डाल सकते हैं अंदर अपने टेस्ट के साथ से तो वो डाल दीजे और अब इसको फिर हम थोड़ी से पकने देंगे और थोड़ा सा मारे कि उसमें पेशिंस रखनी पड़ेगी क्योंकि जिब हम डोडा बना रहे हैं तो हमको इसको मैं बार बार कहूंगी कि मीडियम से लो की तरफ रखना है क्योंकि हमारा जो दलिया है वो परफेक्टली को खोना चाहिए ये सबसे बड़ी चीज है चलिए तब आगे की तैयारी कर लेते हैं यहां मैंने आदा कप के करीब बदाम अक्रोट और थोड़ा था मैंने इसमें पिस्ता था जिसको मैंने हालका सा मिक्सी में क्या कर देता ह जैसे तब पल्स करके छोड़ दिया वो करके डाल दिया है और यह मैंने इसके अंदर चताई कप के करीब नारियल का बुरादा डाला है नारियल को घिसके मैंने इसके अंदर डाल दिया है आपके पस अगर बुरादा अवेलिबल है तो आप वो भी डाल सकते हैं और इसको क्या करेंगे मिक्स होने देंगे और इसको हलकी हीट पर पकने देंगे तो हमारे जो ड्राइफ फूट्स हैं वो भी सॉफ्ट हो जाएंगे और यहां मैंने एक चमच कोको पॉर्डर ले लिया है उसमें थोड़ा सा गरम पानी डाल दिया है और अब मैं इसके अंदर डाल दू तो उसका टेस्ट आजाएगा बर्फी के अंदर बट ऐसा कुछ नहीं होने वाला जो एक डोड़ा का पर्फेक्ट कलर जो होता है वो आपको कोको पॉर्डर और उसके साथ जब हम और इंज कलर मिलाते हैं यह पिंच ओफ रेड कलर साथ में डाल लेते हैं तो आ जाता है तो आपको कलर तब भी पर्फेक्ट ना लगे तो आप थोड़ा सा फूड कलर और मिक्स कर सकते हैं इसके अंदर तो बिलकुल पर्फेक्ट मार्केट वाला जो कलर होता है वो आपको इसके अंदर मिल जाएगा और यहां जो आप देख रहे हैं यह मैंने जा रहा है वन टी स्प गी भर कर डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे और इसे भूनने देंगे देखिए अगर हमार को मार्केट स्टैल की चीज़ें चाहिए ना तो थोड़ी सी पेशिंस रखनी पड़ती है पर उसका रिजल्ट इतना मज़ेदार होता है ना कि मैं आपको क्या बोलूं तो चलि ज्रू हो जाएगा आप देख सकते हो पहले वाले टेक्श्च्चर में और इस टेक्श्चर में फरक है ना तो बस भूनते जाए भूनते जाए करते जाहिए रिजल्ट बड़ा मज़ेदार होने वाला है जितना हमारे पस घी बचा है उसे हम डालते रहेंगे और आप कंसिस और देखिए वो एक लंब की तरण दोनों तरफ घूम रहा है कहीं चिपक नहीं रहा है यहीं इसकी पहचाना है कि जब यह फैन की साइड छोड़ने लगे इसका मतलब आपका डोड़ा जो है वह परफेक्ली बन गया ये देखिए थोड़ा सा डोड़ा मैंने हात में लेकर द इसकी बस अब हमने क्या किया इक डिश को line कर लिया है अच्छे सेिल या घील लगा कर और अपना डोडा का ञेऊ को मिक्षेर था वो इसके उपर डाल देंगे और इसे फैला देंगे अच्छे से देखें मैंने इसको अच्छे से फैला दिया है और इसको थोड़ा सा टैप कर दीजे कि बिल्कुल पर्फेक्टली सेट हो जाए बस इतना आपको करना है एक ट्रे के उपर कर सकते हैं एक थाली पे लगा सकते हैं और बस उपर से हमने इसके उपर डाल दीए थोड़ा सा नारियल का बुरादा जैसे हैं तो बस यह सब डाल देंगे और इसे क्या करेंगे थोड़ा सा टैप कर देंगे जो हमारे स्पेचलर होते हैं उससे हलके हलके से दबा देंगे कि यह जितने भी यह सब चीजे हैं आपके ड्राइफ फूर्ट्स हैं वो इसके अंदर अच्छे से फिक्स हो जाएं और इसको हम रूम टैंप्रेचर पे छोड़ देते हैं अगर आपके पास जल्दी नहीं है तो आप इसको चार से पांच घंटे के लिए भी छोड़ दें पर मेरे को थोड़ी सी जल्दी थी तो मैंने इसको थोड़ी टाइम बात काट लिया है पर मैं आपको सजेस्ट चार से पांच घंटे के लिए रूम टैंपरिचर पे छोड़ दें और तब काटें तो इसके जो यह पीसिस है ना यह बड़े ही एकुल और पर्फेक्ट कटेंगे वैसे मैं तो ना एक बात और कहूंगी अगर आप ओवरनाइट छोड़ दें तो उससे भी बड़ी हो जाए ना तो इस रेसिपी को बिल्कुल स्टेप बाइ स्टेप फॉलो कीजे और इस डोड़े को बिल्कुल आप बना कर जरूर देखिए बिल्कुल मैं गरंटी से कहती हूं कि पर्फेक्ट डोड़ा आपका बनने वाला है और जो भी खायगा ना वो आपकी तारीफ किये भिना र एक पे गाई ड़ीडा के लीजी कि रेसिपी ना बनाओ है तो दीए कटेट के भी दिखा देती हूं अगर आप इसको थोड़ा सा टाइम देंगे तो यह और अच्छे से सेट ऑजेगा देखिए कितना मज़दार लग हरे है हमारा डोड़ा तो चलियém पूर आपका खरके ल कर लिजे शेयर कर लिजे और रेसिपी बनाईए अपने फ्रेंड और फैमिली को टेस्ट करवाईए और अगर पसंद आ जाए तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे और बैल आइकन दबाना ना भूले ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लों रखियें, गुट्बाइ, गॉट्ब्लेस यौल, लव यू